Vrat parv utsav ank में भारतीय संस्कृति एवं हिंदू धर्म के रक्षक श्री झूलेलाल। बड़ो जवानो झूलेलाल, लड़ी जवानो झूलेलाल, आगे बढ़ो झूलेलाल, दुश्मन पछाड़ो झूलेलाल, भारत के हर वीर सिपाही झूलेलाल। भारतीय संस्कृति एवं हिंदू धर्म रक्षक श्री झूलेलाल ने धर्मांध मिर्ख बादशाह पर विजय प्राप्त की थी। उनकी ये जीत नृशंसता पर मानवता की दानवी शक्ति पर मानवीय शक्ति की भारतीयता पर भारतीय संस्कृति की जीत थी। फलता चेटी चांद एवं उदेरो लाल की अर्थात झूलेलाल की जयंती महोत्सव पर हर वर्ष विशेष करके सिंधी समाज द्वारा चैत्र मास के नवरात्र प्रारंभ के दिन जो दैवी शक्ति के आवाहन का दिन है, उदेरोलाल अर्थात झूलेलाल जयंती के रूप में मनाया जाता है। इतना ही नहीं, उपयुक्त नारे भी बहुत ही श्रद्धा एवं विश्वास के साथ लगाए जाते हैं और धर्म रक्षक श्री झूलेलाल को याद किया जाता है। कहा जाता है कि संवत 1007 में सिंधु नदी के किनारे नसरपुर गांव में ठाकुर रतन राव के यहाँ इस महापुरुष का जन्म हुआ था। इस समय सिंध में मुसलमानों का शासन था। तत्कालीन बादशाह मिर्ख की धर्मांधता से जनता में त्राही त्राही मची हुई थी। इस बादशाह ने एक बार हिंदुओं को चेतावनी दे दी थी कि प्राण बचाने के लिए तुम सभी मुसलमान हो जाओ, वरना सबका कत्लेआम कर दिया जाएगा। फिर क्या था, उस क्षेत्र की हिंदू जनता वरुण देवता के पास गई और अपनी दर्द भरी कहानी सुनाने लगी। वहीं पर आकाशवाणी हुई कि आप लोगों के कष्ट निवारण के लिए एक तेजस्वी पुरुष सिंध देश के थने जिले के नसरपुर गांव में ठाकुर रतन राव एवं माता देवकी के घर में शीघ्र ही जन्म लेगा और ऐसा ही हुआ। जन्म लेने के बाद जब उस बालक के मुंह को दूध पिलाने के लिए मां खोलने लगी तो मुंह नहीं खुल रहा था, पर काफी प्रयास के बाद जब मुंह खुला तो मां देखती है कि बच्चे के मुंह में सिंधु बह रही है और एक श्वेत वस्त्रधारी व्यक्ति उस सिंधु नदी की धारा का पान कर रहे हैं। ऐसा होने पर शीघ्र ही सिंधु नदी का जल मंगवा करके बालक के मुंह में डाला गया और तब वह बालक माता का दुग्ध पान करने लगा। कुछ बड़ा होने पर उसने अपना स्थान दरिया शाह में बनाया।
वह बालक बचपन से ही बड़ा तेजस्वी और चमत्कारी स्वभाव का था। दूसरी बात तो यह है कि मिर्ख बादशाह राजमद में अंधा हो गया था। मुल्ला मौलवियों के द्वारा भड़काने पर धार्मिक सह अस्तित्व और सद्भावना खो चुका था। वह ज़ोर जुल्म से हिंदुओं को बुलात मुसलमान बनाने पर उतारू हो गया। इस संकटपूर्ण स्थिति में बादशाह की चुनौती का सामना उदेरोलाल ने वीरता के साथ किया। उसने एक वीर सेना का संगठन किया। श्री उदेरोलाल ने बादशाह मिर्ख को चेतावनी दी कि वह शीघ्र ही सही मार्ग पर आ जाए तथा अत्याचार को तिलांजलि देकर के हिंदू मुसलमान सबको एक नज़र से देखे, मगर मिर्ख बादशाह कब मानने वाला था। बाद में उदेरोलाल ने मदांध सिख के महल में जाकर के ऐसी चमत्कारिक लड़ाई लड़ी कि वह परास्त हो गया। कहा तो यहाँ तक जाता है कि परास्त होने पर मिर्ख बादशाह जब उनसे दया की भीख मांगने लगा तो उदेरोलाल ने शरण में आते देख करके उसे क्षमा दान भी कर दी। यही कारण है कि मानवीय एवं उदार दृष्टिकोण के कारण उदेरोलाल की कीर्ति पताका चारों तरफ़ फहराने लगे। उनकी स्मृति में जगह जगह मंदिर स्थापित होने लगे और उनकी पूजा होने लगी। इस महापुरुष ने विशेष करके सिंधी समाज को संगठित करके मिर्ख बादशाह की धर्मांतता से जनमानस की रक्षा की और समाज में आध्यात्मिक धारा प्रवाहित करके अपना नाम अमर कर दिया। यही कारण है कि सिंधी लोग आज भी झूलेलाल, उदेरोलाल की गणना अवतारों में करते हैं और प्रतिवर्ष नवरात्र के अवसर पर चैत्र मास के शुक्ल पक्ष प्रथम दिवस पर उनकी जयंती सारे भारत के सिंधु हिंदुओं द्वारा उदेरोलाल, अमरलाल, चिद्दी चाँद सिंधी दिवस के रूप में बहुत ही धूमधाम से मनाई जाती है। उन्हें वरुण या जल देवता के रूप में जाना जाता है। कहा जाता है कि उदेरोलाल ने मिर्ख की बादशाहत पर अपनी ओजस्वी सेना से इतना ज़बरदस्त आतंक जमा लिया कि मिर्ख बादशाह को बार बार इस रूप में दिखाई देने लगे थे, जैसे कि उदेरोलाल उनके महल में प्रवेश करके उनकी दाढ़ी पकड़ करके तखत से नीचे खींचकर मार रहे हैं। ऐसा विश्वास किया जाता है कि उदेरोलाल दरिया में लोप हो गए। फिर भी जब जब सिंध में संकट की घड़ी आई, लोग उदेरोलाल को विशेष याद करते रहे और उनकी मनोकामना पूर्ण होती रही। आज भी सिंधी समाज उदेरोलाल अर्थात झूलेलाल जी को वरुण देवता के रूप में मानता है। भारत में स्थान स्थान पर झूलेलाल जी की झांकी और शोभा यात्रा निकाली जाती है। लोग बहराना निकालते हैं और छेज विशेष नृत्य तथा ढोकला डंके बजाते हुए नृत्य के साथ साथ झूलेलाल को याद में नाचते झूमते उत्सव का आनंद लेते। जिस विषम परिस्थिति में श्री झूलेलाल द्वारा सांप्रदायिक सद्भाव की स्थापना करते हुए भारतीय संस्कृति की रक्षा की गई थी, आज उन्हीं के संदेशों पर चल करके यदि भारत का हर वीर सिपाही उनके आदर्शों को जीवन में उतारे तो संपूर्ण समाज का कल्याण संभव है। vrat parv उत्सव में बुंदेलखंड के पर्व उत्सव पर्व एवं सब लोक मानस को सदैव प्रेरित करते रहते हैं। ये पर्व एवं त्यौहार उल्लास का संदेश लेकर के वसुंधरा को अभिसिंचित ही नहीं करते, अपितु चेतनता की नवीन उच्छ्वास से परिप्लावित भी करते हैं। इनमें जहाँ अतीत की स्वर्णिम एवं भव्य झांकी प्रतिबिंबित होती है, वहीं ये वर्तमान की भी अपने में समेटे रहते हैं। पर उत्सव हमारी सांस्कृतिक धरोहर है। इन्हें भूत, वर्तमान और अनागत के स्वर श्रवण गोचर होते हैं। इनकी शीतल और सुखदायी धारा में अवगाहन करके मनुष्य की एक अभिनव प्रेरणा और अखंड शांति का अनुभव होता है। बुंदेली जनजीवन में रची बसी संस्कृति का दर्शन हमें यहाँ पर मनाए जाने वाले विभिन्न उत्सव एवं त्योहारों में सम्मिलित होने पर भांति भांति हो जाता है। वैसे तो हमारा संपूर्ण देश धर्म से अनुप्रमाणित है, परंतु अंचल विशेष में भौगोलिक तथा सामाजिक स्थितियों के कारण इन उत्सवों तथा पर्वों के विधान में भिन्नता आ जाती है। इन स्थितियों के कारण कुछ नवीन स्थानीय वैशिष्ट्य आंचलिक उत्सव में देखने को मिलता है। बुंदेलखंड तो पर्वों का अंचल कहलाता है। वस्तुतः यहाँ के अधिकार पर्व कृषि पर आधारित है, परंतु फिर भी कुछ उत्सव समाज परक हैं। ऐसे उत्सवों से समाज की कटुता समाप्त होती है तथा स्नेह एवं प्रेम के उमंग की सरिता प्रवाहित होती है।
इस पवित्र बुंदेली भूमि ने नारी को सर्वोच्च स्थान पर प्रतिष्ठित कर सदैव उससे प्रेरणा ली है और ये परिपाटी हजारों वर्षों से यहाँ के जनजीवन में चली आ रही है। इस परिपाटी की जीवंत झिलमिलाती रश्मियों ने समूचे देश को आलोकित किया है। बुंदेली जनजीवन में प्रचलित उत्सवों पर, पर्वों पर एक संक्षिप्त दृष्टि इस प्रकार है। जवरी, ये एक धार्मिक उत्सव है जिसमें जगत जननी माँ दुर्गा का पूजन होता है। इसमें ज्वारे बोए जाते हैं तथा नौ दिनों तक भक्ति भाव से पूजन का कार्यक्रम चलता है। वस्तुतः ये पर्व शक्ति पर्व है तथा इसे वर्ष में दो बार मनाया जाता है। कृषि की दृष्टि से भी ये उत्सव अत्यंत महत्वपूर्ण है। इस अंचल में मुख्यतः दो फसलें रबी एवं खरीफ की होती हैं। इन दोनों फसलों से पूर्व ही इस उत्सव का आयोजन होता है और ज्वारे का बोना एक प्रकार से बीज प्रमाणीकरण तथा उस पर भौगोलिक वातावरण के प्रभाव की जानकारी करना है। समाज के सभी वर्ग तथा स्त्री पुरुष सम्मिलित रूप से इसे मनाते हैं। दूसरा है गणगौर। गणगौर ये व्रत उत्सव चैत्र शुक्ल तृतीया को महिलाओं द्वारा माँ पार्वती के सम्मुख उनके निरूपित आदर्शों से प्रेरणा लेने तथा उसे जीवन में उतारने हेतु किया जाता है। मुख्यतः ये स्त्रियों तथा कुंवारी कन्याओं का पर्व है। तीसरा है शीतला आठी। माँ शीतला को चैत्र अष्टमी को बासी भोजन का भोग लगा करके आनंद मंगल की कामना की जाती है। ये दिन महिलाओं के विश्राम का भी दिन कहा जाता है, क्योंकि इस दिवस पर घर में चूल्हा नहीं जलाया जाता है। चौथा है चेती पूर्णिमा। ये चैत्र की पूर्णिमा को मनाया जाता है और इसे यहाँ की भाषा में सजनों पूजन कहते हैं। इस पूजन में माँ लड्डू बना करके एक कटोरे में रख देती है तथा जब पुत्र उस कटोरे से लड्डू निकाल करके उसके आंचल में डालता है, तब उसे वह खाती है और प्रसन्न होती है। इस चेती पूनों का मनोवैज्ञानिक आधार अत्यंत मार्मिक है। माँ का लड्डुओं के कटोरों में भरना ये इंगित करता है कि बेटे अपने जीवन का श्रेष्ठ फल लड्डू तुम्हारे लिए संचित कर रखा है। अब मेरी वृद्धावस्था आ गई है, मैं कुछ भी करने में समर्थ हूँ, अतः तुम जो कुछ भी दोगे उसे से मैं अपना कार्य चलाऊंगी। वस्तुतः माँ के द्वारा अपनी भावी पीढ़ी की चेती पूनों के माध्यम से ये शिक्षा दी जाती है कि समाज में बड़े बुजुर्गों का मान सम्मान तथा उनका भरण पोषण समाज की भावी पीढ़ी को कैसे करना चाहिए।
पांचवा है आसमय पूजन। ये पूजन वैशाख कृष्ण की तृतीया को किया जाता है। इस पूजन में जीवन की चार महान आवश्यकताओं, भूख, प्यास, नींद और आसमाई की पुत्रियां बना करके उनका पूजन किया जाता है तथा कहानी कही जाती है, जिससे ये शिक्षा मिलती है कि मनुष्य को भूख, प्यास तथा नींद के कारण जीवन से कभी निराश नहीं होना चाहिए, बल्कि सदैव आशावान होना चाहिए। आसमयी ही सदा आशावान होने की प्रेरणा देती है। छठी है हरावते लेना। ये कृषि उत्सव है। कृषि कार्य से पूर्व हल, बैल तथा बखर हाँकने वालों का पूजन किया जाता है। इस पूजा के बाद ही कृषि कार्य का श्री गणेश होता है। सातवां है अख्ती। वैशाखी शुक्ल तृतीया को भोली भाली लड़कियों द्वारा गुड्डे गुडियों, पुत्रा पुत्रियों के पूजन से संपन्न किया जाता है। इस खेल से बालिकाओं को अप्रोक्ष रूप से सामाजिक जीवन की शिक्षा दी जाती है। आठवां है बड़ा बरसात। ज्येष्ठ कृष्ण अमावस्या को बरगद वृक्ष का पूजन करके ये पर्व मनाया जाता है। ये पर्व वस्ता पर्यावरण संतुलन की शिक्षा देता है। बरगद एक ऐसा वृक्ष है जो वायुमंडल को स्वच्छ करता ही है, साथ ही साथ इसके चिकित्सीय गुण भी बहुत हैं। बरगद अटल सौभाग्य तथा दीर्घ आयु का भी प्रतीक है। नौवां है आषाढ़ी देवता। ये पूजन पूरे आषाढ़ मास तक चलता है। इसमें सभी देवी देवताओं का पूजन किया जाता है। वस्तुतः ये उत्सव पारिवारिक एवं सामाजिक समरसता का मार्ग प्रशस्त करता है। ये पूजन वन देवता की पूजा के लिए होता है। इस पूजन में वन देवताओं की पूजा के लिए वन विहार भी होता है। ये माँ हर्ष उल्लास एवं आनंद से भरपूर रहता है। दसवां है कन घुसी पूर्णिमा। आषाढ़ मास शुक्ल पूर्णिमा को यह पर्व मनाया जाता है। अपने नाम को स्वीकार करते हुए इस पर्व में कुल के अंदर पूर्णिमा बिखेरने वाली तथा कुल वृद्धि कारक ग्रह लक्ष्मी स्वरूपा बहुओं के पूजन का विधान है। ये दिन गुरु पूर्णिमा के रूप में भी मनाया जाता है। ग्यारहवां है हरि ज्योति पर्व। श्रावणी अमावस्या को ये पर्व मनाया जाता है। जिस प्रकार श्रावण अमावस्या को घंघोर रात्रि मन को दहलाने वाली होती है, उसी प्रकार जीवन में कुछ दिन अवश्य काली घटा के रूप में आते हैं। उन दिनों में मातृशक्ति ही प्रेरणा तथा मार्गदर्शन देने देकर हमारा मार्ग प्रशस्त करती है।
हरि ज्योति पर्व भी अपने नाम को साकार करता है। भगवान हरि की ज्योति स्वरूपा माँ भगवती का कन्या रूप में पूजन इस दिवस को किया जाता है, जो कि हमारी अंधकारमयी रात्रि को आशा ज्योति से आलोकित करती है। बारहवां है सावन तीज। श्रावण शुक्ल तृतीया को महिलाएं बड़े उल्लास से ये पर्व मनाती हैं और पेड़ों पर झूले डाल करके झूलती हैं। इस दिवस पर महिलाएं नई चूड़ियां पहनती हैं, जिनकी खनकी खन खन की आवाज़ उन्हें सदैव स्मरण कराती है कि उनके प्रत्येक कार्य को समाज सूक्ष्म दृष्टि से देखता है। ये पर्व जैसे उल्लास भरा है, वैसे ही आत्मज्ञान तथा सामाजिक ज्ञान की प्रेरणा भी देता है। तेरहवा है नमे बाई पर्व। श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की नमी को दाम्पत्य जीवन के सुख में निर्वाह हेतु इस पर्व को मनाया जाता है। महिलाएं अत्यंत उल्लासपूर्वक वातावरण में इसे मनाती हैं। चौदह है राखी। श्रावण शुक्ल पूर्णिमा को ये त्यौहार समूचे देश में तो मनाया ही जाता है, परंतु बुंदेलखंड में इसका अत्यधिक महत्व है। इस दिन बहन रक्षा हेतु अपने भाई को रक्षा के बंधन में बांधती है। इसके दूसरे दिन कजली का मेला लगता है, जिसे बड़े उत्साह के साथ सभी जन एक दूसरे से गले मिलते हैं। ये पर्व भाई बहन के पवित्र प्रेम का दर्शाता है। भाद्रपद मास में जहाँ हर छठ, कन्हैया आठे, बाबू की दोज, हरितालिका तीज, गणेश चौथ, रिंग पांचे, संतावन साते, गडालिनी आठे, डोल ग्यारह, ओक द्वारा, अनंत चौदस, बुढ़वा मंगल, सुआटा, कनागत आदि पर्व मनाए जाते हैं। वहीं अश्विनी मास में महालक्ष्मी, ज्वारे, दुर्गा, आठे, दशहरा, शरद पूर्णिमा आदि अति उत्साह से मनाए जाते हैं। कार्तिक मास में धनतेरस, नरक चौदस, दिवाली, गोदहन, अन्नकूट, भैया दूज, करवा चौथ, गोप अष्टमी, इच्छा नमी, देवदान बड़े आनंद के साथ मनाए जाते हैं। वसंत ऋतु में बसंत पंचमी, शिवरात्रि, होली आदि भी बड़े उत्साह एवं उल्लासपूर्वक वातावरण में आनंद के साथ मनाए जाते हैं।
vrat parv utsav ank में निमाड़ अंचल के वर्षाकालीन पर्व। भारत त्योहारों एवं पर्वों का देश है। यहाँ जितने अधिक पर्व त्योहार मनाए जाते हैं, शायद ही किसी देश में मनाए जाते हों। कुछ पर्व धरती के लाडले पुत्र किसान के जीवन, जमीन, जानवर और खेती से संबंधित होते हैं। इसे भारत का पवित्र और विराट स्वरूप दृष्टिगोचर होता है। प्राचीन काल में अनूप जन प्रदेश के नाम से विख्यात आधुनिक निमाड़ केवल निमाड़ भूमि के पर्वों का ही प्रतीक नहीं है, वरना इसमें भारत की विशाल संस्कृति और धार्मिक आस्था भावना के भी दर्शन होते हैं। यहाँ के ग्राम्य जीवन का आधार कृमि और पशुपालन है तथा कृषि कार्य पूर्ण रूपेण वर्षा पर निर्भर है। अतः निमाड़ के कुछ पर्व वर्षा के आरंभ से जोड़ करके शुरू होते हैं एवं वर्षा की समाप्ति पर इनका समापन भी हो जाता है। यहाँ संक्षेप में कुछ पर्वों के स्वरूप एवं उनकी विधियाँ दी जा रही हैं। पहला है डोडगलई अमावस, डेडर अमावस। वर्षा काल के प्रथम वर्ष के रूप में ज्येष्ठ मास की अमावस्या को ये डोडगलाई अमावस्या का पर्व मनाया जाता है। ग्रीष्म में किसान खेत जोतने और सुधारने का कार्य पूर्ण करके बादलों की ओर निहारने लगता है। ज्येष्ठ मास वर्षा के आनंद का महीना माना जाता है। भीषण गर्मी के बावजूद वृक्षों में पानी चढ़ने लगता है। शुष्क पलाश के पेड़ भी हरे हरे नव पल्लव पा करके लहलहाने लगते हैं। इसलिए किसान वर्षा आगमन के स्वागत में इस त्योहार को मनाते हैं। वर्षा का दूत बनकर के मेंढक उनके आगमन का शुभ संदेश प्रदान करने लगते हैं। जब धरती के प्राणी भीषण गर्मी से विहल एवं व्याकुल हो उठते हैं, तब सलोनी बरसात आकर के उन्हें हर्ष विभोर कर देती है। पुनः मेंढक बाहर निकल करके सुहावनी आवाज में टर टर करने लगते हैं। इस पर्व को मनाने के लिए ग्रामीण बालक एकत्र होकर के अपने टोली के किसी बालक को पलाश के पत्तों से ढककर मेंढक का स्वरूप देते हैं। फिर प्रत्येक घर जाकर के धत्ता मांगते हैं। घर का कोई सदस्य बाहर निकल करके मेंढक बने बालक के सिर पर पानी डालता है और उसके साथी को अनाज देता है। दोपहर के पश्चात ये बालकों की टोली नदी के किनारे खेत के किसी कुएं के पास जाकर के भोजन बना करके खाती है, फिर शाम को अपने घर लौट आती है। इस प्रकार ये पर्व निमाड़ के प्रत्येक गांव में मनाया जाता है।
दूसरा है नाव, नाय। अप, अच्छी वर्षा हो जाने के उपरांत किसान अपने खेत में खरीफ की फसल बोने का कार्य आरंभ कर देते हैं। प्रभात की मंगल वेला में किसान दंपति बोने की सामग्री लेकर के खेत में पहुँच जाता है। सुख पर मुस्कुराहट और हृदय में अरमान लेकर के वह खेत में बीज बोता है। खेत में बुआई आरंभ करने के पूर्व वह बैलों एवं बैल हाँकने वाले व्यक्ति और बीज बोने वाली महिला को कुमकुम तिलक लगाता है। श्री फल भी खेत के मेड़ पर चढ़ाया जाता है। इंद्र देवता धरती पुत्र किसानों के परिश्रम की सफल बनाने हेतु सुहानी वर्षा भी करते हैं। पक्षी समधुर स्वर में कलरव करते हुए चहकने लगते हैं। धरती पर हरी हरी कोमल घास अंकुरित हो लहलहाने लगती है। धरती के प्रांगण में खेत एवं बागों में जहाँ तहाँ हरी घास के लुभावने गलीचे बिछ जाते हैं। बुआई समाप्त करके जब किसान परिवार घर लौटता है तब नाई उतारा जाता है। बीज बोने का यंत्र नाई नाम से जाना जाता है। घर लौट करके किसान परिवार पकवान बना करके खा पी करके आनंद मनाता है। यह नाई पर्व संपूर्ण निमाड़ में आज भी बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। तीसरा है ध्रुव पूजा। अच्छी वर्षा हो जाने से प्रसन्नता, प्रसन्न मुद्रा से किसी बुआई तो कर देता है, लेकिन बोनी के पश्चात फिर लंबे समय तक वर्षा न होने से किसान बेचैन एवं चिंतित हो जाता है। वह आकाश की ओर प्यासे पपीहे की भांति एक टक निहारता रहता है। यह परिश्रम का धनी है, लेकिन जब परिश्रम का फल उसे नहीं मिलता तो ईश्वर से ही पुकार कर सकता है। ईश्वर में उसकी अगाध श्रद्धा एवं विश्वास होता है। ये अपनी मुरझाई और सूखी फसल देख करके व्याकुल हो जाता है और अपनी पुकार ईश्वर तक पहुंचाने का प्रयत्न करता है। उसके लिए संकट से उभरने का एकमात्र उपाय ध्रुव पूजा है। गाँव के सभी व्यक्ति गाँव से बाहर उत्तर दिशा की ओर ध्रुव पूजा के लिए प्रस्थान करते हैं। यह पूजन मेघ के आगमन का स्वागत कर, कहा जाता है। इस दिन गाँव में किसी भी घर में चूल्हा तक नहीं जलाया जाता। सभी लोग गाँव से बाहर खेत में डेरा डाल करके वही रोटी बनाते और खाते हैं। फिर स्त्रियाँ गाँव में आकर के घर घर पानी मांगती हैं। यहाँ तक कि बड़े घर की स्त्रियाँ भी वेश और आवाज़ बदल करके रोटी मांगती हैं। जब मानव अत्यंत दीन होकर परमेश्वर से कुछ मांगता है तो ईश्वर उसे अवश्य कुछ देता है। गांव की मांग से द्रवित होकर के इंद्रदेव ने सुहावनी बरसात कर दी। सब ग्रामवासियों के मुरझाए चेहरे प्रसन्न हो उठे। यह ध्रुव पूजा अब भी ग्रामवासी समय पर वर्षा नहीं होने पर करते हैं। चौथा है पोला। जब बोनी महत्वपूर्ण कार्य संपन्न हो जाता है और खेतों में फसलें स्वाभाविक रूप से विकसित होने लगती हैं, तब गांव में पोले का त्यौहार मनाया जाता है। ये त्यौहार फसल में फल आने के दिन मनाते हैं। इसलिए खेती के कार्य से बैलों को कुछ दिनों के लिए अवकाश मिल जाता है। इसलिए आज के दिन उन्हें नहला धुलाकर उनका श्रृंगार करते हैं। किसान अपने हाथ से अपने बैलों को भोजन बना करके खिलाते हैं और तिलक लगा करके उनका पूजन करते हैं। संध्या के समय बैलों को एकत्र करके गांव के चौराहे पर जहां एक रस्सी बांधी जाती है, वहां बैलों की दौड़ होती है। आज जिस रंग का बैल उस रस्सी को तोड़ करके विजयी होता है, उस वर्ष उसी रंग की फसल अच्छी आएगी, ऐसा माना जाता है। मान लीजिए यदि सफ़ेद रंग का बैल जीत जाता है तो ज्वार और कपास की फसल अच्छी आएगी, ऐसा लगता है और समझा जाता है। यदि लाल रंग का बैल विजय पाता है तो लाल रंग की समस्त फसलें जैसे गेहूं, अरहर की भरपूर फसल आएगी, ऐसा विश्वास है। इस प्रकार किसान अपने जीवन का निर्वाह खेती में सहायक वर्षा और बीज बोने के यंत्र, उपकरण और बैलों के प्रति कृतज्ञता दर्शाते हुए इन पर्व उत्सवों को बड़े ही उल्लास से मनाते हैं।